Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे Faraday's Discovery. फैराडे ने क्या डिस्कवर किया जिसके वजह से पूरा दुनिया बदल गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या कहता है, had there been no Faraday, अगर फैराडे नहीं होता there would have been no electricity, ऐसा कहा जा रहा है। अब ऐसे क्यों कहा गया है, तो माइकल फैराडे ने 1831 में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमेना को डिस्कवर किया था। अब ये जो फिनोमेना है इसके वजह से ही लार्ज स्केल में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रहा है। जितने भी लार्ज स्केल में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होते हैं उसका बेसिक क्या है, तो ये फैराडे का डिस्कवरी। अब ये डिस्कवरी है क्या, ये हम लोग को जानना पड़ेगा। तो इस डिस्कवरी के बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट टॉपिक यही हमारा है, कहा गया है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है ना, इसी के बारे में फैराडे ने पता किया था। अब ये होता क्या है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को यहाँ पे समझाया गया है एक एक्टिविटी से, लेकिन फिर भी हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा इन ब्रीफ हम लोग बात कर लेते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे ये है कि ये जो हमारा मैग्नेटिक एनर्जी है ना, मैग्नेटिक एनर्जी से हम इलेक्ट्रिक एनर्जी में आ सकते हैं, यानी मैग्नेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सकता है। ये कहा गया है यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। यानी फैराडे ने ये बताया कि जो हमारा मैग्नेटिक एनर्जी है, है ना, उसके हेल्प से हम Electric Current को तैयार कर सकते हैं, Electric Current को हम प्राप्त कर सकते हैं। कहता है magnetic effect of electric current के बारे में हमने जानकारी पाया था। उसमें क्या था कि ये जो हमारा Electric एनर्जी है इसको हम मैग्नेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बात हो रही है इलेक्ट्रोमैग्नेट की। किसकी बात हो रही है? इलेक्ट्रोमैग्नेट की। आपको पता है इलेक्ट्रोमैग्नेट जो हुआ करता है वो क्या होता है, तो Electric Current के हेल्प से मैग्नेट का यहाँ पे तैयार होना हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेट कहलाता है। और इसका जस्ट रिवर्स यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है ना, फैराडे ने जो बताया उसका जस्ट रिवर्स बताया कि मैग्नेटिक इफेक्ट जो है करंट का उसका जस्ट रिवर्स, यानी मैग्नेट के हेल्प से हम इलेक्ट्रिसिटी को तैयार कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को प्राप्त कर सकते हैं। ये यहाँ पे बताया गया था किसके द्वारा, तो माइकल फैराडे के द्वारा। यहाँ पे एक्टिविटी को अगर हम लोग देखें तो बहुत आसानी से समझ सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे हम लोग को दिखाया गया है कॉइल, ठीक है। ये क्या है, तो बेसिकली यहाँ पे आ, वायर्स है जो आप रेड कलर के देख रहे हैं, ये हमारे वायर्स हैं जो इस पर ऊंड है यानी लपेटे हुए हैं। और यहाँ पे एक मैग्नेट लिया गया है। तो मैग्नेट को जब इसके नज़दीक लाया जाता है तब क्या होता है, जो बल्ब है ना ये ग्लो करने लगता है। यानी कि जब यहाँ पे मैग्नेट को मोशन में लाया जाता है तो ये हमारा जो कॉइल है यानी वायर जो है, वायर में Electric Current फ्लो करने लगता है, Electric Current इंड्यूस्ड हो जाता है।
तो ये जो हमारा फेनोमेना है इसी को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब यहाँ पे ब्रीफली हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। कहता है take a hollow cylinder pipe of iron, उसके बाद हम लोग को क्या करना है, wind a large number of turns of well insulated copper wire. Copper wire को उस पर हम लोग को क्या करना है, लपेट देना है। ओके, इसके बाद क्या करेंगे, clean the two ends of wire attach to the bulb. Bulb से हम उसको अटैच कर देंगे दोनों एंड को। Now take a strong bar magnet and move it rapidly towards the centre of the pipe without touching it. हम लोग ना क्या करेंगे, बहुत तेज़ी से मूव करेंगे जो हमारा मैग्नेट है उसको, आ, ये जो हमारा पाइप है उसके अंदर की ओर। What do we observe, क्या देखेंगे, we find that bulb glows, however it glows only for a while and stop glowing as soon as the magnet stop. तो यहाँ पे ये हमारा मार्क करने वाली पॉइंट है कि जब तक हमारा ये मैग्नेट यहाँ पे मोशन में रहेगा तभी तक ये बल्ब हमारा ग्लो करता है। जब हमारा ये मैग्नेट यहाँ पे मोशन में नहीं रहेगा तो हमारा बल्ब भी ग्लो नहीं करेगा। कहता है ना, as soon as magnet stop, जब मैग्नेट स्टॉप हो गया तो बल्ब को जो ग्लो कर रहा था वो भी हमारा यहाँ पे स्टॉप हो जाता है। फिर देखिए फर्दर क्या कहता है, if we now withdraw the magnet away from the coil we find that the bulb again glows up, okay, momentarily. We are thus getting electricity through this motion of magnet near through a coil. Okay, जब हम लोग कॉइल के नज़दीक कॉइल के नज़दीक जब हम लोग मैग्नेट को मोशन में लाते हैं तब ये मैग्नेट के जो मोशन है इसके वजह से इस कॉइल में जो वायर है, जो हमने यहाँ पे वायर को लपेट के रखा हुआ है, उस वायर में हमारा Electric Current आ जाता है। और ये जो फेनोमेना है इसी फेनोमेना को हम लोग यहाँ पे किस नाम से जानते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के नाम से जानते हैं। ओके, अब ये जो डिस्कवरी है इसके वजह से पूरा दुनिया बदल गया, लोगों को इलेक्ट्रिसिटी मिल गया बहुत ही आसानी से, और ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो आइए थोड़ा सा हम यहाँ पे और चर्चा करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को लेकर के। तो देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, the phenomena in which electric current can be generated by a changing magnetic field is known as electromagnetic induction. यहाँ पे जो हमारा Electric Current है वो जनरेट हो रहा है किसकी वजह से, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। तो मैग्नेटिक फील्ड को अगर हम चेंज करते हैं किसी कॉइल के नज़दीक, ठीक है, तब क्या होता है, वहाँ पे जो वायर है उसमें हमारा Electric Current प्रोड्यूस हो जाता है, Electric Current इंड्यूस्ड हो जाता है, उसी को हम लोग कहते हैं electromagnetic induction. The discovery and understanding of the phenomena of electromagnetic induction is based on the series of experiments carried by Faraday and Henry. यहाँ पे टू साइंटिस्ट के नेम लिए गए हैं, पहला तो एक फैराडे और दूसरा हमारा क्या है यहाँ पे हेनरी, ठीक है। Their experimental observations can be summed up as follows. अब यहाँ पे क्या क्या एक्सपेरिमेंट्स हुआ था उसको थोड़ा सा हम यहाँ पे पॉइंट वाइज देखेंगे।
तो पहले पॉइंट की हम बात करते हैं। आ, कहता है whenever there is a relative motion between a magnet and a coil that is part, that is part of an electric circuit, okay, a current flows through the coil. जब भी यहाँ पे मैग्नेट और सर्किट के बीच में यानी कॉइल के बीच में हमारा रिलेटिव मोशन आता है, यानी मैग्नेट के नज़दीक हमारा कॉइल रखा हो और दोनों में से कोई एक मोशन में हो, दोनों स्टेशनरी नहीं हो, ये यहाँ पे मार्क करने वाले पॉइंट है कि जो कॉइल हमारा होगा और जो हमारा मैग्नेट होगा दोनों के बीच मोशन होना चाहिए, दोनों में से कोई एक हमारा मूव करना चाहिए। तो जब तक वो मोशन में रहेगा तब तक हमारा करंट फ्लो करेगा किसमें, कॉइल में। ये हमारा ये पहला है एक्टिविटी का, ये पहला पॉइंट हुआ। दूसरा, the flow of current stops as soon as the magnet and the coil are at rest with respect to each other. जब दोनों रेस्ट में रहते हैं, यानी कि ना ही मैग्नेट और ना ही कॉइल, दोनों में से कोई भी हमारा मोशन में नहीं है, तब क्या होगा, तब उस कंडीशन में ये जो हमारा होगा करंट, वो करंट हमारा फ्लो नहीं करेगा किससे, कॉइल से। तो ये भी हम लोग मार्क करेंगे कि अगर दोनों यहाँ रेस्ट में है, मैग्नेट भी और कॉइल भी, कोई मोशन में नहीं है, तब वहाँ पे करंट नहीं रहेगा। तीसरा, the faster is the relative motion between the magnet and the coil, the more is the current that flows through the coil. देखिए अगर ज़्यादा फास्ट हमारा रहेगा मोशन, ठीक है, बहुत ज़्यादा फास्ट रहेगा, तो हमारा जो करंट यहाँ पे प्रोड्यूस होगा वो भी ज़्यादा होगा। Okay, more is the current, ज़्यादा करंट प्रोड्यूस होगा अगर यहाँ पे जो मोशन होगा वो फास्ट होगा तो। दूसरा, तीसरा हो गया fourth number, the direction of current obtained by moving the magnet away from the coil is opposite to its direction when the magnet is move towards the coil. अब ये हमको समझना पड़ेगा, हमारे पास यहाँ पे क्या है ना, एक मैग्नेट है और एक कॉइल है। तो अगर हम मैग्नेट को कॉइल को ओर ले जाते हैं तो हमको करंट मिलता है। हम यहाँ पे दूसरा क्या कर सकते हैं, कॉइल कॉइल से दूर ले सकते हैं मैग्नेट को, ठीक है, मैग्नेट्स को हम कॉइल से दूर ले जा सकते हैं, मैग्नेट को हम कॉइल के नज़दीक ले जा सकते हैं। तो दोनों ही केस में हमारा करंट प्रोड्यूस होगा, लेकिन डायरेक्शन उसका क्या होगा, ऑपोजिट होगा, क्योंकि मोशन यहाँ पे चेंज हो रहा है। तो ये हम लोग बेसिकली याद रखेंगे कि अगर हम डायरेक्शन चेंज करते हैं मैग्नेट का मोशन का, तो जो करंट हमारा प्रोड्यूस हो रहा है, करंट का डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा। बस इतना। मूवमेंट, अगर हमारा मूवमेंट डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो करंट का भी डायरेक्शन हमारा चेंज हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे हमको कॉइल दिखाया गया है, ये कॉइल है और ये हमारा मैग्नेट है। तो अभी हम इस डायरेक्शन में मूव किए तो हमारा करंट प्रोड्यूस होगा। हम मैग्नेट को इसका रिवर्स भी कर सकते हैं, तो रिवर्स मोशन में लेंगे तो भी करंट प्रोड्यूस होगा, लेकिन दोनों ही केस में क्या होगा ना, करंट जो प्रोड्यूस होगा उसका डायरेक्शन ऑपोजिट होगा, क्योंकि यहाँ पे मोशन का डायरेक्शन चेंज हो रहा है। बस ये हम लोग को यहाँ पे बेसिकली समझाया गया फोर्थ पॉइंट पे।
अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, the phenomena of electromagnetic induction forms the underlying principle of all modern day generators and transformers. जितने भी हमारे जनरेटर्स हैं, ट्रांसफार्मर्स हैं, उसका जो बेसिक प्रिंसिपल है वो क्या है, यही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, यानी इसी प्रिंसिपल पे वो वर्क करते हैं। तो अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का नहीं होता तो शायद जनरेटर भी नहीं होता, ट्रांसफार्मर भी नहीं होते। रोड रोड आप सड़क के किनारे देखते हो ट्रांसफार्मर लगे हुए होते हैं, ओके, आप देखते हो घर में जनरेटर होते हैं। तो ये सब डिवाइसेस नहीं होते अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नहीं होता। तो कितना इंपॉर्टेंट डिस्कवरी है ये तो आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे पढ़ लेते हैं, the generators help us to convert mechanical energy into electrical energy. Today's civilizations on it progress to a very great extent to the discovery of this phenomenon of electromagnetic induction. तो बेसिकली यहाँ पे क्या कहा गया कि ये जो हमारा जनरेटर है वो मैकेनिकल एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर देता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ओके, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि जो मोशन है, मैकेनिकल एनर्जी मतलब क्या, मोशन, जो हमारा कॉइल में या फिर मैग्नेट में मोशन हुआ, उस मोशन को वो किस में कन्वर्ट कर दिया है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। और आज के डेट में इसका बहुत ज़्यादा मात्रा में उपयोग किया जा रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे डू you know की बात कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे क्या कहा गया ना कि जो हम लोग सैटेलाइट लॉन्च करते हैं, वो जो सैटेलाइट लॉन्च करते हैं उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहाँ से मिलता है, उसको एनर्जी कहाँ से मिलता है। तो ये बेसिकली अर्थ के जो मैग्नेट है ना, अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका यूज कर रहा होता है। यहाँ पे जो हम लोग सैटेलाइट लॉन्च करते हैं उसमें क्या होते हैं, कॉइल लगे हुए होते हैं, और कॉइल जो लगे हुए थे जो कि सैटेलाइट मोशन में रहता है, तो जो मोशन में रहता है तो अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको वो कट करता है, कॉइल जो वहाँ पे रहेगा, और उसके वजह से वहाँ पे इंड्यूस्ड होता है ई एम ई मोशन, वहाँ पे ई एम एफ इंड्यूस होता है। ई एम एफ कहने का मतलब हो रहा है Electric Current, ठीक है। आप ई एम एफ को इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहते हैं हम लोग उसको, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को हम दूसरे वर्ड में यहाँ पे कह सकते हैं कि करंट ही है, यानी कि वोल्टेज जिसको हम लोग कहते हैं। तो इसके बारे में हम लोग आगे क्लासेस में देखेंगे कि ई एम एफ के बारे में डिटेल्स में, ओके। लेकिन आप ई एम एफ को आप यहाँ पे ये समझ सकते हैं कि वो एक तरह का हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है, यानी कि Electric Current प्रोड्यूस होने का कारण बन रहा है। तो जो सैटेलाइट लॉन्च किया जाता है उसमें ऐसा सेटअप लगा हुआ होता है कि अर्थ के जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके हेल्प से वो वहाँ पे Electric Current को प्रोड्यूस कर ले। देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे हम लोग देख लें, कहता है an artificial satellite may have a long metallic chain cable attach to it. When the satellite orbits a particular planet it cuts the magnetic field lines of that planet. जो प्लेनेट है उसके मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को क्या करता है, कट करता है। अनइंड्यूस्ड ई एम एफ यानी कि मोशनल, मोशनल ई एम एफ जो है वो प्रोड्यूस होता है, gets developed in the metallic chain cable.
This EMF can supply electric power to the satellite. तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट हो गया, तो इसको भी हम लोग यहाँ देख लिया। अब यहाँ पे माइकल फैराडे के जो बायोग्राफी उसके बारे में बताया गया है, तो आप इसको देख लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमारा चैप्टर ख़त्म हुआ और इधर हमारा आ गया कीवर्ड्स। तो नेक्स्ट वीडियो लेसन में हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर देख लेंगे। ओके।